वहीं छत्तीसगढ़ में धान खरीदी के सारे रिकॉर्ड टूट गए। सरकार इसे बड़ी उपलब्धि मान रही है, लेकिन विपक्ष की नजर में यह आंकड़ों की बाजीगरी है। लेकिन सियासत से इतर बड़ा सवाल यह है कि आखिर हर साल धान सियासी मुद्दा क्यों बन जाता है।
छत्तीसगढ़ में धान खरीदी पर राजनीति, हर साल क्यों होती है मुद्दे की एंट्री। धान खरीदी के लिए अभी दस दिन का समय और बाकी है, लेकिन उससे पहले ही धान खरीदी के सारे रिकॉर्ड टूट गए हैं। अब तक सौ लाख मीट्रिक टन से ज्यादा धान की बिक्री हो चुकी है। सरकार का दावा है केंद्र से सहयोग नहीं मिलने के बाद ऐसी स्थिति है, अगर केंद्र मदद करे तो किसानों का और भी ज्यादा भला हो सकता है। सरकार की नजर में खरीदी का रिकॉर्ड टूटना बड़ी उपलब्धि है, लेकिन विपक्ष इसे आंकड़ों की बाजीगरी बता रहा है।
छत्तीसगढ़ सरकार की धान खरीदी की सुचारू व्यवस्थित योजना के तहत एक सौ एक लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हमने पूरा कर लिया। लक्ष्य हमारा एक सौ दस लाख मीट्रिक टन का है। समय अभी हमारे पास शेष है, हम अपने लक्ष्य को प्राप्त कर ही लेंगे। लगभग इक्कीस हजार करोड़ रुपए की राशि किसानों के खातों में हस्तांतरित किया जा चुका।
अब जो धान की खरीदी राज्य कर रहा है, वो विधानसभा में खुद मंत्रियों ने जवाब में कहा है कि वो एक एजेंसी के रूप में धान खरीदते हैं। बयानवे लाख मीट्रिक टन धान से बना हुआ चावल केंद्र खरीदता है। उसमें एम एस पी का पैसा, सूखा, ट्रांसपोर्टेशन, बारदाना, कमीशन, ये तमाम प्रकार की चीजें मिलाकर के नब्बे फीसदी पैसा जो धान खरीदी के लिए राज्य को लगता है वो केंद्र दे रहा है। मैं अमरजीत भगत साहब से और उनके सारे मंत्रियों से चुनौती के रूप में, आग्रह के रूप में ये प्रश्न पूछ रहा हूं कि क्या बाईस हजार करोड़ रुपए आपको इस वर्ष चावल खरीद कर केंद्र नहीं देगा?
अब आपको बताते हैं कि पिछले कुछ सालों में धान की खरीदी कैसे और कितनी बढ़ी है। तो जानकारी के मुताबिक दो हज़ार सत्रह अठारह में छप्पन लाख मीट्रिक टन खरीदी हुई, तो दो हज़ार अठारह उन्नीस में अस्सी लाख सैंतीस हजार मीट्रिक टन धान खरीदा गया। इसी तरह दो हज़ार उन्नीस बीस में तिरासी लाख चौरानवे हजार मीट्रिक टन खरीदी हुई। फिर दो हज़ार बीस इक्कीस में बानवे लाख मीट्रिक टन और दो हज़ार इक्कीस बाईस में अट्ठानवे लाख मीट्रिक टन धान की खरीदी हुई और दो हज़ार बाईस तेईस में अब तक सौ लाख मीट्रिक टन से ज्यादा की खरीदी हो चुकी है।
अब आप ये भी जान लीजिए कि आखिर धान को लेकर घमासान की स्थिति क्यों है, तो इस पर पक्ष और विपक्ष आमने सामने रहते हैं। तो दरअसल सामान्य धान के लिए दो हजार चालीस और ग्रेड ए के लिए दो हजार साठ रुपए प्रति क्विंटल एम एस पी है। राज्य सरकार नौ हजार रुपए प्रति एकड़ की इनपुट सब्सिडी देती है। इसे जोड़कर सामान्य धान के लिए छब्बीस सौ चालीस रुपए और ग्रेड ए धान के लिए छब्बीस सौ साठ रुपए हो जाता है। यानी छत्तीसगढ़ अपनी ओर से किसानों को राहत राशि देती है, जिससे एम एस पी बढ़ जाती है। इससे किसानों के बीच भूपेश सरकार की लोकप्रियता बढ़ रही है। इसीलिए सरकार जब जब इसका क्रेडिट लेना चाहती है तब तब विपक्ष इस पर सवाल उठाता है। अब सवाल है कि आखिर प्रदेश में किसान और धान सबसे बड़ा फैक्टर क्यों है, तो इसके पीछे सीधे तौर पर किसानों की धमक वजह है। इसे ऐसे भी समझ सकते हैं। प्रदेश में तैंतालीस फीसदी कृषि योग्य भूमि में मुख्य फसल धान है। करीब अस्सी फीसदी आबादी कृषि से जुड़ी हुई है। किसान का जी एस डी पी में बीस प्रतिशत से अधिक योगदान है। बयालीस दशमलव चार जीरो लाख टन धान तो खप जाता है, लेकिन अड़तीस लाख टन सरप्लस बच जाता है। प्रदेश में सैंतीस लाख छियालीस हजार चार सौ अस्सी किसान हैं। इनमें सीमांत किसानों की संख्या इक्कीस लाख बिरासी हजार आठ सौ चौंतीस है। लघु किसानों की संख्या आठ लाख इकतीस हजार एक सौ अठारह है। अल्प सीमांत किसानों की संख्या पांच लाख उनतीस हजार नवासी है। मध्यम किसानों की संख्या दो लाख एक हजार आठ सौ इकतालीस है, तो वहीं बड़े किसान सत्ताईस हजार छह सौ अट्ठानवे है। और धान बेचने के लिए करीब पच्चीस लाख किसानों ने पंजीयन कराया है। अगर एक किसान में दो वोटर भी मान ले तो पचास लाख वोटर तो पक्के ऐसे ही हो जाते हैं। जिसके साथ इतने वोटर एक साथ जुड़ जाएं, उसका पलड़ा कितना भारी हो सकता है, इसका अंदाजा आप लगा सकते हैं।
दरअसल दो हज़ार तेईस में छत्तीसगढ़ सरकार ने धान के आंकड़े को करीब एक सौ एक लाख मीट्रिक टन तक पहुंचा दिया है। ऐसे में छत्तीसगढ़ का विपक्ष इसे सिर्फ आंकड़ों की बाजीगरी करार दे रहा है और इस पर बयानबाजी करते नजर आ रहा है। ऐसे में छत्तीसगढ़ सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि विपक्ष में रहते हुए जिस तरीके से कांग्रेस मुद्दा बनाती थी, इस तरीके से बीजेपी इसे मुद्दा बना रही है। लेकिन बीजेपी के मुद्दा बनाने का कोई कारण नहीं है, क्योंकि कभी अट्ठावन लाख मीट्रिक टन धान खरीदा जाता था, लेकिन आज ये आंकड़ा एक सौ दस लाख मीट्रिक टन तक पहुंच चुका है। ऐसे में सवाल यही उठता है कि धान की राजनीति आगे और कितनी बढ़ेगी। वीडियो जर्नलिस्ट प्रमोद देवांगन के साथ Ankush Sharma, news state Madhya Pradesh, Chhattisgarh.
अब इसमें खबर तो यह है कि इस साल विधानसभा के चुनाव होने हैं। प्रदेश में किसान किंगमेकर माने जाते हैं, इसीलिए किसान और धान पर राजनीति ज्यादा गर्म है। और आखिर में अब